Hello students, welcome to concept booster class. Okay, so हमने यहाँ पे जो मैंने जैसे आप देख रहे हो कि मैंने यहाँ पे जो टॉपिक लिखा है वो क्या है, हम लोग का मल्टीप्लिकेशन ट्रिक, ठीक है। तो हम जैसे नॉर्मल मल्टीप्लिकेशंस करते हैं ये वैसे नहीं है, ठीक है। हम लोग यहाँ क्या देखेंगे, हम मल्टीप्लिकेशन करते कई बार कंफ्यूज जाते हैं, ठीक है। सो इसमें हम क्या देखेंगे, हमारा जो मल्टीप्लिकेशन है वो थोड़ा अलग वे में होगा, ठीक है। सेकेंड थिंग क्या है इसमें, जैसे हम लोगों ने हमारा जो चैप्टर है नंबर नेम्स, ठीक है, या फिर नंबर जो चैप्टर है उसमें हमने एक्सपेंडेड फॉर्म देखी थी, उससे रिलेटेड भी इसमें हमें लिखना होगा, ठीक है। सो मैं आप लोग को यहाँ पे सबसे पहले एक चीज़ बताती हूँ, जैसे हम 24 है, हम 24 को क्या लिख सकते हैं, 20 प्लस 4, एक्सपेंडेड फॉर्म में हमने देखा था, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, 20 एंड 4, ठीक है। देन हम 16 को क्या लिख सक-, सकते हैं, 10 प्लस 6, तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, 10 एंड 6, ठीक है। इसमें एक चीज़ और देखो, हमारे पास कितनी डिजिट्स थी, 1 2 3 4 डिजिट्स है, यहाँ पे भी कितनी है, 1 2 3 4, एंड यहाँ कितनी है, 1 2 3 4, ठीक है। मैंने यहाँ 4 डिजिट्स लिए हैं, ठीक है, means 2 digit and 2 digit, ठीक है। आप लोग ले सकते हो 3 डिजिट 2 डिजिट, ठीक है। कोई भी हम मल्टीप्लिकेशन इस वे में कर सकते हैं इस ट्रिक से, ठीक है। सो नेक्स्ट देखो, हमने क्या किया यहाँ पे, हमने जो लिखा, क्या लिखा हमने 24 को हमने लिखा 20 एंड 4, मीन्स 20 प्लस 4 24। वैसे हमने यहाँ क्या लिखा, 10 प्लस 6 मीन्स 16। हमारा क्वेश्चन भी है ये 24 मल्टीप्लाई बाय 16। देन हम क्या करेंगे, 10 को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे, 20 एंड 10 मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, 200, ठीक है। Then 10 multiply by 4 equals to 40, okay. Then 6 multiply by 20 equals to 120, okay. Then 6 multiply by 4 equals to 24। Then हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हमने जो देखा वो देखा कि 24 मल्टीप्लाई बाय 16, ये हमें क्या निकालना है, इसका आंसर निकालना है, ठीक है। सो हमने यहाँ तक जो फिल किया, अब क्या करेंगे हम, जो हमने रेक्टेंगल को 4 पार्ट्स में डिवाइड किया है उनमें जो हम लोगों के नंबर्स आए हैं उन सबको हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। हमने देखो जैसे ऐड किया 200 प्लस 120, उसमें क्या ऐड करेंगे, 40 एंड 24, इन सबको हम ऐड करेंगे। तो देखते हैं हम हमारा ऐड करने के बाद क्या रिजल्ट आता है। देखो 200 प्लस 120, 320, 320 एंड 40, 320 एंड 40, 360, 360 एंड 24, 384। सो हम लोग का जो आंसर है वो कितना आएगा, 384। ओके, ये हमने क्या किया, फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया। ऐसे मैंने यहाँ पे आपके सामने देखो 2 क्वेश्चंस और लिखे हुए हैं, ठीक है, ये भी हम अभी सॉल्व करके देखते हैं। ओके, सो हमने क्या देखा, हमने वहाँ 24 को कैसे लिखा था, 20 प्लस 4, तो यहाँ पे हमें क्या गिवन है, 36, तो हम क्या लिखेंगे, 30 प्लस 6, तो मैंने यहाँ पे लिखा 30 एंड 6 लिख, लिखा यहाँ पे, ठीक है। देन हमें क्या गिवन है, 18, सो हम क्या लिखेंगे, 10 एंड 8, because 10 plus 8 equals to Eighteen and thirty plus six equals to thirty six, ठीक है। सो अब हम मल्टीप्लाई करते हैं, देखो thirty multiply by ten equals to three hundred, okay, ten multiply by six equals to sixty, then thirty multiply by eight equals to two forty and eight multiply by six forty eight. Okay, इतना हमने किया। अब जैसे हमने उसमें किया था, हमने क्या किया, जैसे thirty six multiply by eighteen, हमें इसका क्या निकालना है, आंसर निकालना है, ठीक है। सो हमने क्या किया, हमने किया था जो हमने यहाँ पे क्या रेक्टेंगल था उसको फोर पार्ट्स में डिवाइड किया और उन फोर पार्ट्स में जो हम लोगों के जो नंबर्स आए मल्टीप्लाई करने के बाद उन नंबर्स को हमें क्या करना है, ऐड करना है। सो हम इसको ऐड करते हैं। देखो हमने क्या किया, थ्री हंड्रेड उसमें क्या ऐड किया, two forty and then sixty and forty eight, इन सबको हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं। ओके, ऐड करने पे कितना आएगा, three hundred plus two hundred forty, five hundred forty, five hundred forty plus sixty, six hundred, six hundred plus forty eight, six hundred forty eight, ठीक है। सो हम लोग का आंसर क्या है, six hundred forty eight. Okay, then हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है वो क्या है, forty six multiply by thirty eight. So हमने फर्स्ट क्वेश्चन में जैसे किया वही हम सेकंड क्वेश्चन में हम कर रहे हैं, ठीक है, बिकॉज मैथ्स में तो प्रैक्टिस कंपलसरी है। सो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे हमने किया वैसे हमने सेकंड किया एंड उसी प्रोसेस से अब हम क्या करेंगे, थर्ड क्वेश्चन करेंगे हमारा। देन फोर्टी सिक्स क्या होगा, फोर्टी एंड यहाँ क्या हो जाएगा, सिक्स, ठीक है, because forty plus six equals to forty six and then thirty eight, thirty eight को हम क्या लिख सकते हैं, thirty plus eight, thirty eight. Okay, then अब मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, मल्टीप्लिकेशन करती हूँ, ठीक है। Four multi, forty multiply by thirty, one thousand two hundred, then six multiply by thirty, one eighty, then forty multiply by eight, three hundred twenty and six multiply by eight, forty eight. Okay, then हमने जैसे उसमें किया वैसे ही हम इसमें करते हैं, ठीक है। हमने, हमें क्या करना है, forty six multiply by thirty eight, okay, equals to हम क्या करेंगे, वन ट्वेंटी क्या ऐड करेंगे, सॉरी, ओके, सो हमने क्या किया, thirty multiply by forty equals to twelve, one thousand two hundred, thirty multiply by six equals to one eighty, eight multiply by four equals to three twenty and eight multiply by six equals to forty eight. So अब हम क्या करेंगे, forty six multiply by thirty eight का हमें क्या निकालना है, यहाँ पे सॉल्यूशन निकालना है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा जो हमने रेक्टेंगल को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया था उनमें जो हमारे नंबर्स आए सॉल्व करने के बाद उन सबको क्या करेंगे हम ऐड कर देंगे। ऐड करने से देखो वन थाउजेंड टू हंड्रेड उसमें क्या ऐड करेंगे, three hundred twenty and then one hundred eighty and plus forty eight हम ये क्या करेंगे? ऐड करेंगे okay then twelve one thousand two hundred plus three hundred twenty okay fifteen hundred twenty fifteen hundred twenty plus one hundred eighty seventeen hundred seventeen hundred plus forty eight one thousand seven hundred forty eight. So ऐसे हम लोग को क्या करना है, हमारी कैलकुलेशन मीन्स देखो हमने मल्टीप्लिकेशन किया, इजी वे में भी हुआ, इंटरेस्टिंग वे में भी हुआ, ठीक है। सो आप लोग को ऐसे करना है। Okay, thank you.